हेलो हेलो जनता, कैसे हैं आप लोग, क्या हाल चाल? This is me Anupam Upadhyay और आज का हमारा जो टॉपिक होने वाला है वो ये होने वाला है magnetism and matter. ये One Shot है, 60 मिनट में हम कंप्लीट करेंगे। आपको चैनल पे सब्सक्राइब रहना है इसी तरह के बेहतरीन वीडियोस के लिए। ओके, तो ये वाला जो पूरा की पूरा चैप्टर है इसके दो हिस्से करेंगे। तो यहाँ पे पहला वाला जो हिस्सा है इसका नाम है magnetism, दूसरा वाला जो हिस्सा है इसका नाम है Matter. पहले हिस्से में हम समझेंगे मैग्नेट कैसे काम करती है, कौन होती है मैग्नेट, क्या होती है मैग्नेट, किस तरह से करती है मैग्नेट, कैसे मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है, दूसरी मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड में एक मैग्नेट किस तरह से बिहेव करती है। ठीक है, यही सारी चीजें मैग्नेट के बारे में जानेंगे। दूसरा जो हिस्सा होने वाला है इसका नाम होने वाला है Matter. इसके अंदर हम जानेंगे कि मैग्नेट किसी और Matter के ऊपर कैसा बिहेव करती है। मतलब मैंने मैग्नेट को आपके ऊपर ऐसे करके लगा दिया, आपके सामने मैं मैग्नेट पकड़ के खड़ा हूं, तो मैग्नेट आपको किस तरह से बिहेव करेगी, किस तरह से इन्फ्लुएंस करेगी। ठीक है, तो पहला पार्ट इसका था magnetism. Magnetism के अंदर देखो सबसे पहले समझेंगे Bar magnet. ठीक है, पहले तो इंट्रोडक्शन थोड़ा सा मैग्नेट के बारे में समझ लेंगे, क्या होती है मैग्नेटिक फील्ड लाइन, ये वो Bar magnet. Bar magnet के बाद आखिरी में देखेंगे magnetism का Gauss' Law. ये तीन पॉइंट हमारे मेन रहने वाले हैं। सबसे पहली बात कि इस चीज, इस पूरी कहानी की, इस पूरी की पूरी चीज की शुरुआत कहां से हुई है ना, कि मैग्नेट कहां से आ रही हैं, मैग्नेट कैसे आई हैं। तो एंशिएंट टाइम पे लोगों को एक मटेरियल मिलना शुरू हुआ जो कोई भी कंडक्टर या मेटल किसी इन्फ्लुएंस की वजह से या अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड की इन्फ्लुएंस की वजह से मैग्नेट की तरह बन गया। क्लियर? उसी को लोग यूज करके मैग्नेट की तरह मैग्नेट मानते थे। उसे जब भी ऐसे लटकाते थे और ऐसे घुमा देते थे तो वो एक तरफ आके अलाइन हो जाता था, ऐसे घुमा देते थे तो दूसरी तरफ आके हमेशा उसी डायरेक्शन में अलाइन हो जाता था। तुम इधर घूम जाते थे और ऐसे घुमाते थे तो भी वापस उसी लाइन में जाकर के अलाइन हो जाता था। तो लोगों को ये चीज बहुत इंटरेस्टिंग लगती थी। वो एक दूसरे को ऐसे, एक मैग्नेट दूसरे मैग्नेट को पकड़ के ऐसे अट्रैक्ट करके चिपकती भी थी। वो मटेरियल दूसरे मेटल्स के ऊपर जा जाके चिपकती थी, लोगों को फैसिनेट करती थी ये चीज हमेशा से। जैसे आपको पहली बार मैग्नेट ने फैसिनेट करा होगा, एकदम उसी तरह की चीज होती थी। तो हम समझ लेते हैं भैया what is magnet. Magnet क्या होती है? मैग्नेट एक मेटल से या फिर ऐसा बोलूं एक कंडक्टर से बनी हुई एक चीज होती है। ठीक है, तो rectangular bar magnet is a rectangular object made out of iron, मतलब एक कंडक्टर मेटल स्टील से बनी हुई है। समझ गया? अब इसके बाद क्या होता है, ये किसी ना किसी फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस से भी मिलकर बनी हुई होती है। ठीक है, अब ये यहां पर ये पूरी की पूरी हमेशा एक मैग्नेट की तरह बिहेव करती है, मतलब ये मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है। सॉर्टेड। मैग्नेटिक फील्ड के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, इस चैप्टर में भी थोड़ा सा हम आइडिया लेंगे। तो मैग्नेट किस तरह से बनी हुई होती है, एक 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 मैग्नेट किस तरह से बनी हुई थी, ये मैग्नेट एक रेक्टेंगुलर Bar magnet होती है, इसके अंदर एक नॉर्थ पोल होता है, इसके अंदर एक साउथ पोल होता है। नॉर्थ पोल के अंदर, अच्छा मैग्नेटिक फील्ड लाइन कैसे एग्जिस्ट करती है, लूप में एग्जिस्ट करती है। तो जो लूप मैग्नेटिक फील्ड लाइन का बनेगा वो इस तरह से बनेगा। यहाँ पे एक मैग्नेट के अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइन का लूप कुछ इस तरह से बनता है। तो क्या नॉर्थ पर से मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रही है? नहीं। क्या साउथ पर से मैग्नेटिक फील्ड समाप्त हो रही है? नहीं। ये जो लूप है, ये लूप में बेटा ध्यान से देखो, ऐसा नहीं है कि नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन पैदा हो रही है, साउथ पोल पे मैग्नेटिक फील्ड लाइन समाप्त हो रही है।
नॉर्थ से निकल रही है, साउथ पे समाप्त नहीं हो रही, समा रही है, अंदर जा रही है। तो नॉर्थ से निकलती है, साउथ में समाती है। क्या everyone is sorted? Magnetic field line इस तरह से बिहेव करती है, नॉर्थ से निकली घूम के आके साउथ में समा गई, नॉर्थ से निकली घूम के आके साउथ में समा गई। क्या हर प्राणी इस बात के लिए बहुत अच्छे से क्लियर है? क्या हर प्राणी इस बात के लिए बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया कि किस तरह से काम कर रही है मैग्नेट? सॉर्टेड भाई, सॉर्टेड है भैया, हर एक प्राणी बहुत अच्छे से सॉर्टेड हो गया कि इस चीज को लेकर के कि यहां पर से ऐसे घूम के मैग्नेट यहां साउथ में समा गई। I hope everyone is super duper sorted, clear, okay, everyone is super clean. तो भैया मैग्नेट क्या होती है? दो तरह की मैग्नेट होती है, ऐसी सिलेंड्रिकल मैग्नेट हो जाती है, है ना, लोग सिलेंड्रिकल तरह की मैग्नेट बनाते हैं। दूसरे तरह की मैग्नेट होती है रेक्टेंगुलर मैग्नेट, इसे Bar magnet बोलते हैं। सिलेंड्रिकल बार भी Bar magnet ही है, लेकिन इस, इसका शेप सिलेंडर होता है, ये, ये होता है रेक्टेंगुलर मैग्नेट होती है, ठीक है। इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है? इसकी प्रॉपर्टी होती है कि अगर तुम इसे ब्रेक कर दोगे, जैसे हमारे पास एक नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है, इसे तुमने तोड़ दिया, तो भैया तोड़ दिया तो क्या होगा कि इसके अंदर नॉर्थ और साउथ, नॉर्थ और साउथ ऐसे बन जाएंगे। क्लियर है? जैसे तोड़ दिया तो नॉर्थ साउथ, नॉर्थ साउथ दो पोल बन जाएंगे इसके अंदर। इसके अलावा क्या होता है, ये मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है। तो जब भी एक Bar magnet होती है वो हमेशा magnetic force of bar magnet is strong at pole, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड पैदा करती है और मैग्नेटिक फील्ड से ही हमें पता चलता है कि यहां पर इसका मैग्नेटिक इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है, यहां पर इस पोल के अराउंड इसका मैग्नेटिक इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है। क्लियर है? ओके, अगली चीज, अगली चीज इस मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है, इसको यूज कहाँ किया जाता है? तो भैया इसको रिप्रेजेंट किया जाता है मैग्नेटिक फील्ड लाइन से। दो मैग्नेट में हमेशा north pole south pole attract करते हैं, साउथ पोल साउथ पोल और north pole north pole repel करते हैं। क्या ये बात क्लियर है? इनमें से कौन सा हिस्सा सही है? हमने अभी जस्ट एक बात सीखी थी कि जब भी मैग्नेट टूटती है, उसके दो तीन चार दस पंद्रह बीस चालीस जितने भी टुकड़े करोगे, उसके जब आप टुकड़ों पे टुकड़े करते जाओगे तो उसमें नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ बनते जाएंगे। तो यहाँ साउथ है तो ये नॉर्थ बन जाएगा, ये नॉर्थ बन गया तो इसका अगला साउथ बन जाएगा, उसका अगला नॉर्थ बन जाएगा, उसका अगला साउथ बन जाएगा और इधर नॉर्थ बन जाएगा। कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है जल्दी से कमेंट कर दो भैया, जल्दी से कमेंट कर दो कौन सा ऑप्शन इसमें सही दिख रहा है। सी वाला। सॉर्टेड भाई, हर एक प्राणी क्लियर क्लीन सॉर्टेड इस चीज पे। अब देखो यूज ऑफ Bar magnet क्या होता है, तो Bar magnet के जगह जगह यूज होता है, इसको स्पीकर्स में यूज करते हैं, इसको बेटा आप देखोगे कि तो जगह जगह इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, कोई भी गैजेट्स होते हैं, टीवी वगैरह में भी Bar magnet यूज होती है, बहुत ज्यादा डोर पैनल्स होते हैं जिसमें Bar magnet यूज होती है, इनफाइनाइट तरह के यूज है, बड़े बड़े इलेक्ट्रॉनिक्स में बार मैग्नेट्स का यूज होता रहता है। क्लियर है? अब Bar magnet भैया, क्या एक Bar magnet अपना magnetism लूज भी कर सकती है? क्योंकि Bar magnet है क्या, तुम जरा सोचो दिमाग में, जब भी तुम एक Bar magnet को देखोगे सोचोगे तो तुम्हारे दिमाग में एक बात आनी चाहिए, Bar magnet एक्चुअल में है क्या। तो Bar magnet बेटा एक ऐसा ऐसा मेटल का पीस है, एक ऐसा मेटल का पीस है, समझ लो एक ऐसा आयरन का पीस है जिसको तुमने जबरदस्ती मैग्नेट बना दिया है, ठीक है। तो ये आयरन के पीस के अंदर तुमने कुछ तो जादू करा है जिससे ये मेटल, एक मेटल है, आयरन का पीस है, ये Bar magnet बन गया, एक मैग्नेट बन गया है। तो इसको अगर तुम, इसको अगर तुम बहुत मारोगे, पीटोगे, ठोकोगे तो भैया ये क्या होगा, तुमने इसको बहुत गर्म कर दिया, ठीक है, तुमने इसको एकदम भैया पटक पटक के मारा, तो क्या ये वो चीज जो इसके दिमाग में बैठी हुई है कि मैग्नेट बन चुका है, ये भूल जाएगा? बिल्कुल भूल जाएगा। तो हाँ, अगर जब भी हम किसी चीज को हैमर कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं, ड्रॉप कर रहे हैं सर्टेन हाइट से, क्या उसकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी लूज हो जाएगी? बिल्कुल लूज हो जाएगी, yes. Okay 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 okay, everyone is super duper sorted. Magnetic field lines क्या होती है? अब अपन Bar magnet के अंदर ही अगली प्रॉपर्टीज की पढ़ रहे हैं, अगली चीज के बारे में बात कर रहे हैं कि Magnetic Field Lines क्या होती हैं। तो क्या होती है भाई magnetic field lines? Magnetic field lines क्या होती हैं? बाहर कैसे मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है, कहां मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा है, कहां मैग्नेटिक फील्ड कम है, कहां कितनी मैग्नेटिक फील्ड है, उसी सबको बताने के लिए Magnetic Field Lines दिखाई जाती हैं। जल्दी बताएं मैग्नेटिक फील्ड लाइन का पर्पस क्या हुआ? मैग्नेटिक फील्ड लाइन का पर्पस ये हुआ कि जहां भी, जहां भी हमें मैग्नेटिक फील्ड को डिनोट करना होगा कि यहां इतनी मैग्नेटिक फील्ड है, ज्यादा है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन ज्यादा पास पास बना दो, जहां कम मैग्नेटिक फील्ड है वहां मैग्नेटिक फील्ड लाइन को दूर दूर कर दो। मैग्नेटिक फील्ड लाइन की इंटेंसिटी, मैग्नेटिक फील्ड लाइन की प्रेजेंस, वो सब दर्शाने के लिए हम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बनाते हैं। यहां देखो, जब यहां देखोगे तो यहां तुम्हें दिखेगा हाय राम कितनी सारी मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, सब पास पास है। और तुम जैसे जैसे देखोगे ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे दूर जा रही है, ठीक है, ऐसे दूर जाती जा रही है। तो दूर जाती जा रही है, इसका क्या मतलब हुआ कि ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन की जो इंटेंसिटी है वो कमजोर होती जा रही है, ठीक। तो जहां जहां मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी, जहां जहां इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होंगी, वो हम मैग्नेटिक जहां जहां भी मैग्नेटिक फील्ड होगी वहां वहां मैग्नेटिक फील्ड लाइन ड्रॉ करके इसे डिनोट कर देंगे। क्लियर? तो भैया मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या है? Magnetic field line can be defined as the imaginary line. मैंने आपको जैसे बताया था ख्यालों की लाइन है, imaginary line can be drawn along the magnetic field in acting around, that is acting around any magnetic substance. ठीक है, तो मैग्नेटिक फील्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए उसके अगल बगल एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ कर दी जाती है जो उसका सिर्फ रिप्रेजेंटेशन होती है कि यहाँ पर ये मैग्नेटिक फील्ड है। तो this is, these are called the magnetic field lines. ठीक है, हर magnetic field line close loop में रहती है, जैसा हमने बात करी थी कि हमेशा क्लोज लूप ही फॉर्म करेगी, ऐसा नहीं हो सकता कि एक जगह से शुरू हुई दूसरी जगह खत्म हो गई, ऐसा नहीं होता मैग्नेटिक फील्ड में। क्लियर है? इसके बाद भैया और क्या प्रॉपर्टी होती है मैग्नेटिक फील्ड लाइन? जो ही इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रॉपर्टी ऑलमोस्ट सारी सेम प्रॉपर्टी है। जैसे अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, इसके ऊपर अगर तुमने टेंजेंट डाल दिया तो टेंजेंट हमें क्या बताता है? इस मैग्नेटिक फील्ड लाइन के ऊपर हमने क्या डाल दिया, टेंजेंट डाल दिया, तो ये टेंजेंट हमें क्या बताएगा? तुम बताओ खुद, ये टेंजेंट हमें क्या बताएगा? ये टेंजेंट बताएगा, ये टेंजेंट बताएगा कि कितनी इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी किस दिशा में है, ठीक है। यहां पर अगर टेंजेंट डालेंगे तो इंटेंसिटी इस दिशा में होगी, यहां पर टेंजेंट डालेंगे तो इंटेंसिटी इस दिशा में होगी। क्या बहुत अच्छे से समझ में आ गया? Intensity of magnetic field line समझ में आ गई। तो भैया क्या दो मैग्नेटिक फील्ड लाइन कभी इंटरसेक्ट करेंगी? नहीं करेंगी। ये सारी प्रॉपर्टी हम इलेक्ट्रिक फील्ड में भी पढ़ चुके हैं। मैग्नेटिक फील्ड लाइन कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगी। क्यों इंटरसेक्ट नहीं कर रही चीकू भैया? क्योंकि बेटा ये तो वेक्टर होती है ना, मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या होती है? वेक्टर होती है। अगर वो इंटरसेक्ट करेंगी तो वो ऐसे क्रॉस वॉस करके सुपर इंपोज करके एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन वहां पे हमेशा बना ही लेंगी। तो जब तुम ड्रॉ करोगे तो इंटरसेक्ट करती हुई मैग्नेटिक फील्ड लाइन कभी भी ड्रॉ नहीं करने वाले। क्या बात समझ में आ गई भैया? क्लियर है? तो larger number of magnetic field crossing per unit area, मतलब एक एरिया से ज्यादा number of magnetic field line जा रही हैं, इसका ये मतलब होगा कि मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी वहां पर ज्यादा है। और जहां पर एक एरिया से कम मैग्नेटिक फील्ड लाइन जा रही है, इसका मतलब ये होगा कि वहां पर मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी कम है। आई होप ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। Which of the following is the true regarding the magnetic field line of force? तो कौन सी चीज एकदम ट्रू है? बिल्कुल सही है भैया, ये वाली बिल्कुल ही सही है, सामने दिख रहा है, दे आर इमेजिनरी, इमेजिनरी होती है, समझ गए भाई। अच्छा अब बताओ, क्या Bar magnet सोलोनॉइड के जैसी होती है? हाँ, सोलोनॉइड Bar magnet के जैसा होता है, Bar magnet सोलोनॉइड के जैसी होती है। ये तो हमें तस्वीर देख के ही समझ में आ गया था चीकू भैया। क्यों? क्योंकि चीकू भैया सोलोनॉइड किसको बोलते हैं, एक बार याद दिला दो यार, पापी, हम बहुत पापी इंसान है, हमें याद ही नहीं है सोलोनॉइड क्या होती है। तो यहाँ देखो, इधर ऐसे करके हमने एक सोलोनॉइड बनाई, एक वायर कैसे coil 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 करके हमने यहाँ पर सोलोनॉइड बनाई, ठीक। इसके अंदर हमने बैटरी लगा के इसके अंदर से करंट भेजा। जैसे ही हमने इसके अंदर करंट भेजा, एक लूप कैसे बिहेव करता है? एक लूप मैग्नेटिक Dipole की तरह बिहेव करता है, पता है क्या आपको? एक लूप मैग्नेटिक Dipole की तरह बिहेव करता है, मतलब एक लूप भी मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। अगर यहां पर कोई एक लूप है, इसके अंदर कुछ करंट बह रहा है, तो क्या है मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा? हाँ, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा, बिल्कुल। एक लूप है, इसके अंदर करंट बह रहा है, तो ये इस तरह से ऐसे मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा। ओके, तो अगर मैंने बहुत सारे लूप्स को एक साथ जोड़ दिया, बहुत सारे लूप को एक साथ पूरी मस्त लंबी वाली स्प्रिंग लगा दी मैंने, वो गाड़ी में होता है ना, साइकिल वगैरह में तुमने देखा होगा, साइकिल के स्टैंड वगैरह में आती है ऐसी लंबी स्प्रिंग आती है, ये उस टाइप की स्प्रिंग मैंने बना दी। तो यहां पर, यहां पर, यहां पर ये जो स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग भी क्या करेगी, इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनाएगी। क्या स्प्रिंग भी इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनाएगी? जरा सोच लो। ऐसे क्लोज लूप बनाएगी, बिल्कुल बनाएगी। स्प्रिंग भी ऐसे क्लोज लूप बनाएगी, इधर से, इधर से, इधर से, इधर से, इधर से। क्या हर एक प्राणी बहुत अच्छे से समझ गया सारी बातें? जल्दी बताओ, हर एक प्राणी बहुत अच्छे से समझ गया। तो क्या ये बार इक्विवेलेंट Bar magnet के जैसे ही बिहेव कर रही है? हाँ बिल्कुल, Bar magnet के पास भी तो ऐसे ही होता है, नॉर्थ पोल होता है, साउथ पोल होता है, ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनती है, मस्त, क्लियर। ऐसे मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनती है, मस्त मस्त मस्त, सॉर्टेड है, सॉर्टेड है, सॉर्टेड है। क्या बहुत अच्छे से सारी बात समझ में आ गई भाई?
बहुत ही ज्यादा अच्छे से सारी की सारी बात समझ में आ गई क्या? तो हम किसके जैसी बात कर रहे हैं? Bar magnet के जैसी बात कर रहे हैं। क्या लूप एक Dipole के जैसा बिहेव करता है? लूप मतलब एक मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनाता है, बिल्कुल बनाता है। लूप मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनाता है ना, अभी तो बात करी, यहाँ पर हमने देखा था कि एक लूप क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनाता है। तो जब एक लूप मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनाता है ऐसे करके, इधर से शुरू होकर मैग्नेटिक फील्ड लाइन इधर खत्म होती है, तो नंबर ऑफ लूप बना देंगे तो वो भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन बनाएंगे, ठीक। तो वो भी Bar magnet की तरह बिहेव कर रहे हैं, वो भी किसकी तरह बिहेव कर रहे हैं? Dipole की तरह। सॉर्टेड है भाई, क्लियर है, कोई दिक्कत परेशानी समस्या तो नहीं है। अब बताओ भैया, लूप कैसे बिहेव करता है? Dipole की तरह बिहेव करता है। ये लूप है, ये Dipole की तरह बिहेव कर रहा है। इसका डाइपोल मोमेंट कितना होगा? एक लूप का डाइपोल मोमेंट कितना होता है, ये हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, मैं फिर से आपको याद दिला देता हूँ। लूप का डाइपोल, डाइपोल मोमेंट होता है M is equal to I N A, Meena, M I N A. N क्या है भाई? एन क्या है? नंबर ऑफ टर्न्स। भैया जल्दी से बता दो, एन क्या है? नंबर ऑफ टर्न्स। सॉर्टेड है। एम क्या है? मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट। आई क्या है? करंट। एन क्या है? Number of turns. ए क्या है? एरिया है। ए क्या है भाई? एरिया है। हर एक प्राणी यहां तक बहुत अच्छे से क्लियर हो चुका है, सॉर्टेड, एकदम बहुत अच्छे से सॉर्टेड। अब बात ये हो गई कि भैया कौन कौन मैग्नेटिक फील्ड, कौन कौन Dipole, कौन कौन मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है, कौन कौन Dipole बनाता है, ये सारी की सारी बातें। तो देखो बेटा, क्या एक current carrying wire magnetic field पैदा करता है? बिल्कुल, ये करंट कैरिंग वायर है, ये मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगा। पर ये मैग्नेटिक फील्ड कैसी पैदा करता है? ये लूप बनाएगा, मैग्नेटिक फील्ड इस तरह से पैदा करेगा। देखो इधर करंट बह रहा है ऐसे, मतलब ये इसके अगल बगल चारों तरफ ऐसे मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगी, ऐसे लूप बनाए गए, ठीक, ऐसे। तो ये मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्शन है ना, मैंने आपको बता रखा है, ये ऐसा ही डायरेक्शन है, इधर से बाहर आएगी फिर ऐसे घूम के वापस अंदर चले जाएगी। This is going to be the magnetic field. ये लूप इसने, इस करंट ने ये लूप बनाया, जैसे एक वायर है उसके अंदर इस तरह से जा रहा है। अगर यहीं पे एक, एक करंट कैरिंग लूप हो गया, ध्यान से देखना भैया, यहाँ पर एक करंट कैरिंग इस तरह से हमारे पास लूप हो गया, तो क्या ये लूप भी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा? मैं यहाँ दिखा देता हूँ, ये इस तरह से करंट कैरिंग लूप है, इधर बाहर आ रहा है, ठीक, और ये अंदर वाला साइड है, ठीक, तो इधर ये अंदर जा रहा है। क्या ये भी, क्या ये भी, क्या ये भी करंट कैरिंग लूप भी मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा? बिल्कुल बनाएगा। देखो इधर इस तरह से बनाएगा, चारों तरफ ऐसे करके चारों तरफ ये क्या करेगा? मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा। क्या बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई? ऐसे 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 ऐसे, बड़ा समझ गए। तो इसका डायरेक्शन देखो कैसे निकालेंगे, यूं घुमाएंगे तो पता चलेगा बाहर की तरफ है। तो क्या ये सब अपन ने पिछले चैप्टर में सीखा था। तो एक करंट कैरिंग लूप भी मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, करंट, ये करंट कैरिंग वायर भी मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, लूप भी मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। अगर मैं इसी को, इसी करंट कैरिंग लूप की एक सोलोनॉइड बना दूं।
तो सोलोनॉइड भी क्या करेगी, मैग्नेटिक फील्ड बनाएगी मस्त, इसी तरह से जैसी ये बना रहा है वैसी ही वैसी ये मैग्नेटिक फील्ड बनाएगी। ठीक, क्लियर है, बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है। ठीक है, ऐसा कि ऐसा ही अगर मेरे पास Bar magnet हो, ये एन है ये एस है, तो क्या Bar magnet भी कुछ इसी तरह से लूप बनाएगी? जरा बता दो जरा, Bar magnet भी क्या कुछ इसी तरह से लूप बनाएगी? इधर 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 इधर, क्या Bar magnet भी कुछ इसी तरह से लूप बनाएगी? बिल्कुल। तो ये सारी की सारी चीजें लूप बनाती है। इन तीनों को हम डाइपोल बोलेंगे। क्यों भैया? क्योंकि इनकी शक्ल डाइपोल जैसी, हमने याद है वो डाइपोल पढ़ा था इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो वहां पर से ऐसे फील्ड लाइन जाती थी, ऐसे आती थी, ऐसे फील्ड लाइन जाती थी, ऐसे आती थी। तो ये तितली टाइप शेप बना रहे हैं, समझ रहे हैं? इनकी मैग्नेटिक फील्ड थोड़ी बटरफ्लाई टाइप हो रही है ये, समझ रहे हो क्या? ये बटरफ्लाई वाला जो इनके पास इफेक्ट आ रहा है, बटरफ्लाई जैसी इनकी मैग्नेटिक फील्ड बन रही है, तो ये सारे कौन है? Dipole, dipole, dipole. क्लियर? क्या ये डाइपोल है? नहीं, ये डाइपोल नहीं है। तो यहाँ सबके पास क्या हो रहा है, डाइपोल आ रहे हैं, दो पोल आ रहे हैं, जिधर से मैग्नेटिक फील्ड निकल रही है वो नॉर्थ है, जिधर से मैग्नेटिक फील्ड समा रही है वो साउथ है। क्या यहाँ कोई डाइपोल टाइप चीज दिख रही है? नहीं, यहाँ कोई डाइपोल टाइप चीज नहीं दिख रही। यहाँ तो मैग्नेटिक फील्ड साफ साफ गोल गोल लूप बना रही है। इसमें भी नॉर्थ और साउथ पोल दिख रहा है, जैसे अगर इधर से निकल रही है, इधर से समा रही है, तो this is north, this is south. यहाँ पर भी this side is north, this side is south, यहाँ पर भी this side is north, this side is south. Everyone understanding this? That's why we call this particular thing as dipole. Clear? अब डाइपोल है तो डाइपोल को कैसे डिनोट किया जाता है? डाइपोल को डिनोट किया जाता है, ध्यान से देखो भैया, डाइपोल को डिनोट किया जाता है ये एरो से, ठीक। तो ये एरो इस साइड कौन सा होगा? नॉर्थ पोल, इस साइड होगा साउथ पोल। अगर हम Bar magnet की बात करें तो इसे नॉर्थ और साउथ ऐसे बोल देंगे। लूप की बात करें तो जिधर से मैग्नेटिक फील्ड निकलेगी उस साइड नॉर्थ है, जिधर समाएगी उस साइड साउथ है। तो ये डाइपोल है। अगर मैं डाइपोल को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दूंगा तो क्या होगा? ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है मेरे पास, कोई भी पापी प्राणी फड़बड़ाएगा नहीं। यहाँ पर एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है, मैंने यहाँ पर डाइपोल को रख दिया। डाइपोल कौन? ऐसे रख दिया, ठीक है। डाइपोल ऐसे रखने का क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि मैंने एक Bar magnet को ही इधर नॉर्थ पोल इधर साउथ पोल करके यहाँ पर रख दिया है, और ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड में रखे हुए हैं। दोनों मतलब दोनों पोल मतलब नॉर्थ और साउथ पोल एक साथ Bar magnet बन के मैग्नेटिक फील्ड में रखे हुए हैं। इधर कौन है हमारे पास? इलेक्ट्रिक फील्ड है। इधर हमारे पास कौन है? डाइपोल है। मैग्नेटिक डाइपोल को एम से डिनोट किया जाता है। सॉरी, इस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं चीकू भैया, मैग्नेटिक फील्ड होगी। कैसी बातें करते हो? यहाँ पर देखो मैग्नेटिक फील्ड है, इधर क्या है हमारे पास? मैग्नेटिक डाइपोल है। दोनों को किसी ना किसी एंगल थीटा पे रख दिया गया। अब यहाँ पर क्या होगा? जैसे वहां होता था एकदम वैसे ही यहाँ पर भी होगा, टॉर्क लगेगा। टॉर्क वहां पर पी क्रॉस बी लगता था बेटा, यहाँ वो याद है, टॉर्क वहां पर पी क्रॉस ई रखता था ऐसे। यहाँ पर टॉर्क क्या लगेगा? एम क्रॉस बी। क्या बात बहुत अच्छे समझ में? टॉर्क लगेगा M cross B. Every single one of you, are you guys getting it? अगली चीज यहाँ पर क्या पोटेंशियल एनर्जी होगी? बिल्कुल होगी माइनस एम डॉट बी, ये यहाँ की पोटेंशियल एनर्जी होगी। अगर एक एंगल से दूसरे एंगल तक लेके जाएंगे तो कुछ वर्क करना पड़ेगा, बिल्कुल वर्क करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा। Potential energy final minus potential energy initial.
Potential energy final minus potential energy initial, ये कितना होगा? पोटेंशियल एनर्जी फाइनल को लिखेंगे माइनस एम डॉट बी, या फिर ऐसे लिख दूं M B cos theta, M B cos theta final minus M B cos theta initial, M B cos theta final minus M B cos theta initial. बेटा समझ गए क्या? M B cos theta final minus M B cos theta initial. क्या ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई? Minus M B cos theta final minus M B cos theta minus M B initial. Sorted भाई। यहीं से हमारे पास वर्क डन आ जाएगा। वर्क डन को अगर अपन और अच्छे से लिखना चाहें तो आ जाएगा plus M B cos theta initial minus M B cos theta final. वो माइनस माइनस के चक्कर के बाद अगर हम इसे ऐसे लिखेंगे तो इस तरह से आएगा। हर एक प्राणी यहाँ तक काफी अच्छे से सॉर्टेड हो गया। ये तीन फॉर्मूले मैंने आपको बड़े काम के यहाँ पे बता दिए, टॉर्क का, इसका, वर्क डन का। ये तीन ही चीज यहाँ पर निकल निकल के आएंगी, यही हमें पता होनी चाहिए, ठीक। तो dipole in uniform electric field, यही टॉर्क, मैग्नेटिक फील्ड टॉर्क आ गया, पोटेंशियल एनर्जी आ गई और ये आ गया। अब यहाँ पर एक और चीज मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि भैया कब टॉर्क जीरो होगा, कब पोटेंशियल एनर्जी जीरो होगी। तो ध्यान से देखो, अलग अलग स्टेट होती है। ये मैं, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये भी मैग्नेटिक फील्ड है और ये भी मैग्नेटिक फील्ड है। तीन मैग्नेटिक फील्ड के मैंने आपके पास तीन तरह के मैंने मैग्नेटिक फील्ड के आप लोगों के पास क्या बना दिए, शेप बना दिए। अब क्या होगा, जैसे ही मैंने यहां पर ऐसे डाइपोल को रखा, ऐसे डाइपोल को रखा, ऐसे डाइपोल को रखा, तो इस केस में थीटा कितना है, इस केस में थीटा कितना है जीरो डिग्री, इस केस में थीटा कितना है नाइंटी वन, नाइंटी डिग्री, इस केस में थीटा कितना है 180 डिग्री। क्या हर एक प्राणी को बहुत अच्छे से समझ में आ गया थीटा के तीन वैल्यू? जब थीटा जीरो होगा तो टॉर्क में आता है साइन थीटा, तो टॉर्क होगा जीरो, ठीक, और पोटेंशियल एनर्जी होगी माइनस एम बी, क्योंकि कॉस थीटा होगा वन, ठीक है, माइनस एम बी। क्लियर है भैया? भैया भैया फॉर्मूला याद रख लो यार, M B sine theta is torque, okay, और potential energy is minus M B cos theta, M dot B था ना, माइनस एम डॉट बी, तो M minus M B cos theta, तो कॉस थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी वन। यहां पर देखो, यहां पर कॉस 90 हो जाएगा भैया जीरो और साइन 90 हो जाएगा वन, तो यहाँ पर टॉर्क होगा एम बी और, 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 और भैया टॉर्क हमारा जो पोटेंशियल एनर्जी होगी वो हमारी क्या हो जाएगी जीरो। यहाँ पर कॉस 90, कॉस 180 हो जाता है माइनस वन और साइन 180 हो जाता है जीरो, ठीक है। तो यहाँ टॉर्क क्या आ जाएगा भैया जीरो और पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पर आ जाएगी एम बी। हर एक प्राणी ये बात पे बहुत अच्छे से क्लियर है। तो इस जगह पर पोटेंशियल एनर्जी क्या है, मैक्सिमम है, और इस जगह पर पोटेंशियल एनर्जी क्या है, मिनिमम है। तो यहाँ पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, यहाँ पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है। जहां पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है वहां पे हम बोलते हैं स्टेबल इक्विलिब्रियम आ गया। कौन सा इक्विलिब्रियम आ गया, स्टेबल इक्विलिब्रियम। और जब हम यहाँ की बात करेंगे जहां पोटेंशियल एनर्जी क्या है, मिनिमम है, तो हम यहाँ पे बोलेंगे, सॉरी, यहाँ पर मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी में अनस्टेबल आता है।
अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। तो जब पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है तो अनस्टेबल आता है, पोटेंशियल एनर्जी जब मिनिमम होती है तो कौन सा इक्विलिब्रियम आता है? स्टेबल इक्विलिब्रियम। स्टेबल और अनस्टेबल का क्या मतलब है चीकू भैया? स्टेबल इक्विलिब्रियम और अनस्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर मैंने यहाँ पर डाइपोल को ऐसे रखा, समझ रहे हो, डाइपोल को ऐसे रखा, पॉइंटेड पॉइंट इस तरफ है, तो अगर मैं ऐसे करूँगा तो घूम के इधर ही आएगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अगर मैंने ऐसे करा तो घूम के इधर ही आएगा, ऐसे करा तो घूम के इधर ही आएगा, ऐसे खींच के ले गया तो घूम के इधर ही आएगा, क्योंकि ये स्टेबल है, यहीं आना चाहता है। पर चीकू भैया अगर यहाँ रख दिया तो कहीं जाएगा नहीं, अभी कहीं नहीं जाएगा, टॉर्क जीरो है इस कंडीशन में, टॉर्क जीरो देख लो, टॉर्क जीरो तो कहीं जाएगा नहीं जाएगा। पर अगर किसी ने हल्का सा टच भी कर दिया सीधा वहाँ पहुँच जाएगा। क्या यहाँ पे टॉर्क जीरो है? नहीं, यहाँ टॉर्क जीरो नहीं है। अगर यहाँ पे छोड़ दूँ तो क्या होगा? जैसे ही मैं इसको ऐसे रखूँ, डाइपोल को छोड़ दूँ तो क्या होगा? ऐसे चला जाएगा। यहाँ पे ऐसे रखा होगा तो कहीं जाएगा नहीं, ऐसे रखा होगा नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पे टॉर्क जीरो है। यहाँ पे रखा रहेगा तो कहीं नहीं जाएगा, नहीं जाएगा। अगर ऐसे टच करा, ऐसे घूम दिया तो वापस इधर चला जाएगा, ऐसे कर दिया तो वापस इधर चला जाएगा। यहीं आना पसंद करेगा क्योंकि ये पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, स्टेबल इक्विलिब्रियम है। क्या मेरे सारे पापी प्राणी इस बात को बहुत अच्छे से समझ गए? स्टेबल इक्विलिब्रियम वाला पॉइंट बहुत अच्छे से समझ गए। तो एक डाइपोल है भैया, work done by magnet of M if it is rotate through, through 360 degree, पूरा की पूरा घुमा दिया, तो क्या कोई पोटेंशियल एनर्जी चेंज करी? नहीं। तो change in potential energy zero, तो वर्क डन जीरो। भैया लोट के वहीं आ गया, तो change in potential energy zero, तो इसके ऊपर का वर्क डन भी क्या हो जाएगा मेरे प्यारे प्यारे पापी प्राणियों? जीरो हो जाएगा। ठीक है, ठीक है भैया, सबको समझ में आ गया। एक और चीज, ठीक है, इसके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड के बीच की क्या सिमिलरिटी है? वहाँ पे जब टॉर्क होता था तो वहाँ पर हम पी क्रॉस ई लिखते थे, यहाँ पे टॉर्क के लिए हम पी था डाइपोल मोमेंट, यहाँ मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, ई था इलेक्ट्रिक फील्ड, यहाँ पे होगी मैग्नेटिक फील्ड, सॉर्टेड है। यहाँ पर जब हम टॉर्क के बाद अगर हम पोटेंशियल एनर्जी लिखने की कोशिश करेंगे तो पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी माइनस पी डॉट ई, और यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी माइनस एम डॉट बी। थोड़ा समझ गए हैं क्या? अब यहाँ पर देखिए पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी माइनस एम डॉट बी। कोई दिक्कत परेशानी समस्या नहीं है, बिल्कुल एकदम सेम ही सब कुछ चल रहा है। अच्छा, Gauss' Law क्या होता है? Gauss' Law हमें बताता है, Gauss' Law का कमेंट किस चीज पे होता था? Number of lines. Gauss' Law का होता था number of lines, that is flux, है ना, फ्लक्स के बारे में Gauss' Law के कमेंट होते थे। तो Gauss' Law बोलता था कि अगर एक एरिया से, अगर एक क्लोज्ड बॉडी से, क्लोज्ड बॉडी से ई डॉट डी ए कुछ नंबर ऑफ लाइंस पास कर रही हैं, तो कितनी नंबर ऑफ लाइन एक क्लोज्ड बॉडी से पास करेगी, ये होगा Q enclosed upon epsilon naught. ये इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए होता था। तो कितनी number of electric field line एक क्लोज्ड बॉडी से पास करेंगी, ये इस चीज पे डिपेंड करेगा कि उस क्लोज्ड बॉडी के अंदर चार्ज कितना बैठा हुआ है।
ये बात बहुत अच्छे समझ में आ गई कि क्लोज्ड बॉडी से कितनी number of electric field line pass करेंगी, ये इस चीज पे डिपेंड करेगा कि इस क्लोज्ड बॉडी के अंदर चार्ज कितना बैठा हुआ है। ठीक है, अगर इसके अंदर का चार्ज इनक्लोज जीरो है तो कोई लाइन पास नहीं करेगी, ये हमने पढ़ा था। ठीक, अगर मैं बी डॉट डी ए लिखूंगा तो इसका मतलब क्या होगा कि Gauss' Law हमसे ये पूछना चाह रहा है कि एक क्लोज्ड बॉडी के अंदर से कितनी number of magnetic field line pass करेगी। Gauss' Law हमसे ये पूछना चाह रहा है कि एक बॉडी के अंदर से मैग्नेटिक फील्ड लाइन कितने नंबर में पास करेगी। तो हमें पता करना है कि कितने number of magnetic field line pass करेगी, तो बेटा वो होगी जीरो। Gauss' Law के अंदर हमेशा बी डॉट डी ए हो जाएगा जीरो, मतलब फ्लक्स हमेशा जीरो होगा एक क्लोज्ड सरफेस से। क्यों चीकू भैया, क्यों क्लोज सरफेस का फ्लक्स जीरो होगा? तो ऐसे समझ लो, क्लोज सरफेस के अंदर अगर मैंने यहाँ पर एक मैग्नेट को ऐसे रख दिया, नॉर्थ पोल साउथ पोल करके, ठीक है, सिर्फ मैग्नेट का नॉर्थ पोल यहाँ पे रखा, तो तुम खुद देखो कि यहाँ मैग्नेट से निकलेगी नंबर ऑफ कुछ कुछ लाइन ऐसे निकलेगी, ऐसे बोल देता हूँ, सपोज ये एक ही लाइन को देखो, ये यहाँ से निकली और घूम के मैग्नेट के अंदर से वापस यहीं आ गई। तो ये लाइन निकल के तो बाहर गई थी, हमें लगा निकला निकला फ्लक्स पास हुआ, लेकिन ये वापस घुस के अंदर ही आ गया। तो क्या कोई लाइन एक्चुअल में इस, इस एरिया से बाहर निकली? कोई एरिया से लाइन बाहर निकली ही नहीं। तो इसका फ्लक्स क्या होगा? जीरो हमेशा, क्योंकि magnetic field line close loop बनाती है। चीकू भैया तो तब फ्लक्स क्यों पास होता था? अगर मैं एक डाइपोल को ऐसे अंदर रख देता था, ये मैं ये पूरा एक लूप है, इस लूप के अंदर मैंने अगर एक डाइपोल को ऐसे रख दिया, यहाँ पर एक मेरे पास पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ पर मेरे पास नेगेटिव चार्ज है, तो क्या यहाँ पर कोई फ्लक्स पास नहीं होगा? हाँ, यहाँ पर फ्लक्स पास जरूर होगा, यहाँ पर फ्लक्स पास जरूर होगा, यहाँ नहीं हो रहा ये, लेकिन यहाँ होगा, क्योंकि ये फील्ड लाइन यहाँ से पैदा हुई। देखो जरा ध्यान से, ये फील्ड लाइन यहाँ पॉजिटिव चार्ज की यहाँ से पैदा हुई, घूम के गई और इस नेगेटिव चार्ज पे खत्म हो गई। क्लोज लूप नहीं बना रही, क्लोज लूप बनाती तो वापस यहीं आ जाती। बड़ा समझ गए? तो क्लोज लूप नहीं, ये लाइन सिर्फ इससे बाहर गई और बाहर जाके यहाँ इसकी नेगेटिव चार्ज पे मृत्यु हो गई है, खत्म हो गई है लाइन। पर यहाँ पर ये नेगेटिव से निकल, ये एन नॉर्थ पोल से निकली है और घूम के साउथ पोल पे समा के वापस अंदर आ गई है, क्योंकि इसकी मृत्यु नहीं हुई, ये क्लोज लूप बनाती है। तो बेटा फ्लक्स हमेशा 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 एक क्लोज सरफेस से मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जीरो पास होगा, क्योंकि वो तो क्लोज लूप बनाएंगी, जितनी बाहर जाएंगी उतनी वापस अंदर आ ही जाएंगी। क्लियर? तो कभी भी एक क्लोज्ड बॉडी से फ्लक्स पास नहीं होगा। क्या ये बात बहुत अच्छे से समझ में आ गई हमारे हर एक प्राणी को? ठीक है, तो flux passing from a closed body is always going to be equals to zero. I hope तुम्हें ये सारी की सारी बात समझ में आ गई होगी Gauss' Law से रिलेटेड। ठीक है, तो net magnetic flux passing through a close surface kept in a magnetic field क्या होगा? हमेशा जीरो। तो मैग्नेटिक फील्ड के बीच में जब भी तुम एक क्लोज्ड सरफेस को रख दोगे उसके बीच का फ्लक्स हमेशा हर हालात में आने वाला है जीरो। ठीक है, चलो दूसरा हिस्सा शुरू करते हैं, इसका नाम है मैटर।
Matter में हम ये बात समझना चाहते हैं कि भैया Matter कितने तरह के होते हैं और किस तरह से इन्फ्लुएंस होते हैं। तो Matter समझने के लिए बेटा हमें समझना पड़ेगा कि Magnetization क्या होता है, Magnetic Intensity क्या होती है, ससेप्टिबिलिटी क्या होती है, Magnetic permeability क्या होती है, प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल क्या होता है। तो ऐसा समझो कि Magnetization, सबसे पहले हम समझते हैं Magnetization क्या होता है। तो ऐसा समझो कि भैया किसी ने बाहर से कोई मैग्नेटिक फील्ड आई है, है ना। अभी अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड हो सकती है, तुम्हारे किसी दोस्त की मैग्नेटिक फील्ड हो सी-, हो सकती है, किसी और मैग्नेट की मैग्नेटिक फील्ड हो सकती है। तो ये बाहर से कोई मैग्नेटिक फील्ड चलते चलते आ रही है। मेरा जूता है जापानी, मैं मैग्नेटिक फील्ड हिंदुस्तानी, निंग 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 निंग। अब यहाँ एक मटेरियल रखा हुआ है, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक फील्ड जो है ये बाहर से, बाहर से मैग्नेटिक फील्ड एक जा रही है। इसे मैं अभी के लिए बोल देता हूं बी नॉट, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसे मैंने बी ओ बोल दिया, आप बी ओ आउटसाइड भी मान सकते हो। तो बाहर से एक मैग्नेटिक फील्ड जा रही है इस मटेरियल के अंदर, क्लियर। तो ये बाहर से मैग्नेटिक फील्ड जा रही है, जा रही, जा रही, जा रही, जा रही, मटेरियल बैठा है, मैग्नेटिक फील्ड जा रही, जा रही, जा रही, जा रही, मटेरियल बैठा है। तो तुम्हें इस बात समझ में आनी चाहिए कि मैग्नेटिक फील्ड इधर से जा रही, जा रही, जा रही, जा रही, जा रही और यहाँ पे मटेरियल बैठा हुआ है। तो ये मटेरियल के अंदर ये मैग्नेटिक फील्ड जाएगी और इस मटेरियल के अंदर इंटर करेगी। तो जैसे ही मैग्नेटिक फील्ड मटेरियल के अंदर इंटर कर गई, और बोले गुदी गुदी गुदी, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड तू भी अंदर मैग्नेटिक फील्ड बना, तू भी अंदर मैग्नेटिक फील्ड बना। तो ये मैग्नेटिक फील्ड बाहर से जाएगी, इस मटेरियल के अंदर इंटर करेगी और मटेरियल से बोलेगी तू मैग्नेटिक फील्ड बना, ठीक। तो ये बाहर जाएगी और अंदर कुछ ना कुछ Magnetization करेगी। Magnetization मतलब मैग्नेटिक फील्ड बनाना, इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब भैया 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 इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब इंडस्ट्रीज बनाना, है ना, है ना, है ना, है ना, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं। ग्लोबलाइजेशन मतलब किसी चीज को ग्लोबल लेके जाना, समझ गए कि आप। तो भैया मैग्नेट यहाँ पे गई तो Magnetization कर रही, बाहर से आई मैग्नेट इसके अंदर Magnetization कर रही है, इसके अंदर कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड बनाने पर इसे मजबूर करेगी। तो बाहर से आई हुई मैग्नेटिक फील्ड बी आउटसाइड वाली मैग्नेटिक फील्ड यहां अंदर जाएगी, ध्यान से देखना है, बी आउटसाइड वाली मैग्नेटिक फील्ड यहां अंदर जाएगी और अंदर जा करके इसके अंदर कुछ मैग्नेटिक Magnetization करेगी। मतलब ऐसा समझ लो इसके अंदर कुछ ना कुछ मैग्नेटिक डाइप, Magnetization मतलब मैग्नेट कौन, मैग्नेटिक फील्ड कौन बनाता है, मैग्नेटिक फील्ड कौन बनाता है, Magnetization, मैग्नेट बनाती है। तो इसको मैग्नेट बनाने के लिए इसके अंदर मैग्नेटिक डाइपोल इंड्यूस करेगी, समझ गए, मतलब इसको Bar magnet बनाने वाली कोशिश करेगी। तो जब वो इसके अंदर जा रही है, इसके अंदर कुछ एम इंड्यूस कर रही है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इसके अंदर इंड्यूस कर रही है, ताकि ये मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट आ जाए, ये मैग्नेटिक डाइपोल की तरह बिहेव करने लग जाए, ये Bar magnet बनने लग जाए। समझ रहे हो क्या बेटा? तो ये बाहर से गई, इसके अंदर मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इंड्यूस कर दिया। तो जितना मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इसके अंदर इंड्यूस किया, ध्यान से देखना, इसके अंदर जितना मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इंड्यूस किया जितना डाइपोल मोमेंट इसने इंड्यूस किया अपॉन वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम कितना था, तो इतने वॉल्यूम में इतना मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इंड्यूस किया, इसे बोलेंगे I. I is what? Magnetization. इतना इसका Magnetization हुआ है। आई नॉट क्या है, आई क्या है, इतना इसके अंदर Magnetization हुआ है, मतलब इतना इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस हुई है। देखो यहाँ पे कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड बन गई, यहाँ पे कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड बन गई, तो ये हरा वाला बाहर से गया है, पिंक वाला अंदर पैदा हुआ है। तो पिंक वाला कौन है? आई की वजह से पिंक वाला अंदर पैदा हुआ है, Magnetization पैदा हुआ है। कोई दिक्कत परेशानी समस्या नहीं है, अंदर की तरफ कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड पैदा हुई है। ये मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी, तो तुम जरा समझो इस बात को कि अंदर की तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा होगी, इसे मैंने लिख दिया बी आई, ये बी आई होगी म्यू नॉट इंटू आई। समझ गए क्या हर एक प्राणी? बी आई किसके बराबर होगी? म्यू नॉट इंटू आई। तो अंदर कुछ मैग्नेटिक फील्ड पैदा करी है, किसने पैदा करी है अंदर मैग्नेटिक फील्ड? ये पिंक वाली मैग्नेटिक फील्ड किसने पैदा करी है? हरा वाला बाहर से अंदर गया, इसने इस वाले के अंदर कुछ पिंक कलर की मैग्नेटिक फील्ड, ये वाली मैग्नेटिक फील्ड पैदा करी, जिसे हम बोलेंगे आई। आई क्या है? Magnetization. इसमें से ये वाली जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा हुई है ये है आई Magnetization. किसने पैदा करी है? बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड है। आई की मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी तो हम लिखेंगे mu naught into I. I हमें क्या बताता है? आई हमें बताता है magnetic dipole moment induced per unit volume. तो पर यूनिट वॉल्यूम कितना मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इंड्यूस करा, ये आई बताता है। आई को म्यू नॉट से मल्टीप्लाई करते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड पता चल जाती है कि अंदर कितनी मैग्नेटिक फील्ड पता हुई। चीकू भैया दो दो चीज क्यों पढ़ा रहे हो? बेटा ऐसा ही है, पढ़ना पड़ता है। जिसने पहले पहले डिस्कवर करा उसने पहले ये डिस्कवर कर लिया, और सीधा ही आई डिस्कवर कर लेता तो हम आई को म्यू नॉट से मल्टीप्लाई करके एक ही फॉर्मूला पढ़ाते हैं। समझ में आ गया भैया? Magnetization बहुत अच्छे समझ में आ गया। Magnetization कैसे होता है मैं आपको थोड़ा सा उसका भी प्रोसेस बताता हूँ कि एवरी एवरी मतलब कौन मैग्नेट मैग्नेटिक फील्ड बनती कैसे? एक चलता हुआ चार्ज मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। क्या एक चलता हुआ चार्ज मैग्नेटिक फील्ड बनाता है? बिल्कुल बनाता है। तो भैया ऐसे समझो कि एक मटेरियल के अंदर बहुत सारे एटम है, जल्दी समझो, बहुत सारे एटम है। क्या हर एटम के अगल बगल कोई चार्ज तो चल रहा है? हर एटम के अगल बगल चार्ज चल रहे हैं ना, हर एटम के अगल बगल चार्ज चल रहे हैं, ठीक है। तो चलता हुआ चार्ज क्या बनाता है? मैग्नेटिक फील्ड बनाता है। हर एटम के अगल बगल बहुत सारे चार्ज चल रहे हैं, जब वो बहुत सारे चार्ज चल रहे हैं तो वो कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड बना ही रहे होंगे, मतलब वो कुछ ना कुछ एक मैग्नेटिक डाइपोल की तरह बिहेव कर ही रहे होंगे। चलता हुआ चार्ज मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, घूमता हुआ चार्ज भी मैग्नेटिक फील्ड बनाता है, बिल्कुल बनाता है। तो एक एक बार के अंदर या एक मटेरियल के अंदर या एक कंडक्टर के अंदर बहुत सारे यहाँ पर ऐसे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, बहुत सारे एटम्स होते हैं जो उन जिनके अगर अगल बगल वो इलेक्ट्रॉन घूम रहे होते हैं, मतलब वो इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, मतलब वो चलता हुआ चार्ज है, चलता हुआ चार्ज है मतलब वो मैग्नेटिक फील्ड बना रहा है, मतलब ये इलेक्ट्रॉन्स अपनी अपनी घूम घूम के कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड बना रहे हैं, मतलब ये भी मैग्नेटिक डाइपोल है, ये छोटे छोटे भी किसकी तरह बिहेव कर रहे हैं? मैग्नेटिक डाइपोल की तरह बिहेव कर रहे हैं। ठीक, क्लियर, सॉर्टेड।
पर ये इनके अंदर मैग्नेटिक फील्ड होती क्यों नहीं है फिर चीकू भैया? हर मटेरियल के अंदर से मैग्नेटिक फील्ड होनी चाहिए, वो हो क्यों नहीं रही? इसलिए नहीं हो रही क्योंकि ये ऐसे एडजस्ट हो जाते हैं एक दूसरे की मैग्नेटिक फील्ड में कि इसका net magnetic dipole moment zero हो जाता है। ये बेचारे दिखाते नहीं है, एकदम सिंपल है इनके, ये बना सकते हैं, ये बनाते हैं मैग्नेटिक फील्ड, एक दूसरे को एकदम शांत करके एकदम शांति सुकून से रहते हैं, इनके अंदर कोई भी Magnetization नहीं होता, ये अपना आपस में ही Magnetization कुछ ना कुछ कैंसिल आउट कर लेते हैं। पर क्या होता है फिर बाहर से एक मैग्नेटिक फील्ड आती है, इन लोगों को के अंदर आग जगाती है, इन सारे के सारे एलिमेंट को वापस मैग्नेटाइज करती है। जब इनको वापस मैग्नेटाइज करती है तो वो इनके अंदर देखो ऐसे पहले से डाइपोल बने होते हैं, कुछ ना कुछ एक dipole moment per unit volume develop हो जाता है, उसी को हम इंटेंसिटी ऑफ Magnetization बोल देते हैं। यहाँ पे एम डिनोट किया है, मैं आपको बता रहा हूँ, आई बोलो इसे। कुछ नेट मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट बन जाता है पर यूनिट वॉल्यूम, उसी को हम इंटेंसिटी ऑफ Magnetization बोलते हैं। और इसे ही हम बोलते हैं B inside is equals to mu naught I, I ये वाला बड़ा समझ गए, इंटेंसिटी, ये मैग्नेटिक Magnetization इसका इतना हुआ है। अब चीकू भैया Magnetic Intensity क्या है? Magnetic Intensity वो इंटेंसिटी है जो बाहर से आ रही थी। तो यहां देखो भैया, जब भी ये मटेरियल था, चीकू भैया व्हाइट कलर का मटेरियल बनाओ ना, तो यहां पे हमारे पास ये मटेरियल था, ओके, हमारे पास यहां पर ये मटेरियल था, ओके। अब जब भी, जब भी हमारे पास ये मटेरियल होगा, जब भी हमारे पास ये मटेरियल होगा, बाहर से एक ऐसे हरे कलर वाली लाइट आ रही थी, हरे, हरे, हरे कलर वाली मैग्नेटिक फील्ड आ रही थी, तो हमने इसे क्या बोल दिया था, बी ओ बोल दिया था, आउटसाइड वाली मैग्नेटिक फील्ड। ये अंदर आके क्या बना रही थी, पिंक कलर की इंटेंसिटी ऑफ Magnetization बना रही थी। बाहर वाली फील्ड तो अंदर थी ही, अंदर खुद की एक्स्ट्रा भी बन गई थी, समझ रहे हो क्या? बाहर वाली तो यहाँ थी, अंदर खुद की भी ये पिंक वाली बन गई थी, जिसे अपन ने बोला था भैया ये पिंक वाली तो आई है, आई वाली को अपन बी इनसाइड, आई वाली को जब लिखते थे तो अपन B inside is equals to mu naught I लिख देते थे, हाँ या ना? ये बी नॉट था, बी नॉट को क्या लिखेंगे, तो बी नॉट को लिखने के लिए हम यहां पर लिखते थे एच। एच क्या होता है? एच हमें बताता है कि पर यूनिट वॉल्यूम में ये कितनी फील्ड है जो मैग्नेटाइज करने आ रही है, ठीक है, ये कितना मैग्नेटिक डाइपोल बनाने की क्षमता रख रही है पर यूनिट वॉल्यूम में, ठीक है। तो एच हमें बताता है कि पर यूनिट वॉल्यूम ये कितना मैग्नेटाइज करना चाहती है, वो हमें पता चलेगा। मतलब ये एक तरह से क्या है, B naught upon mu naught. अगर हम बी नॉट निकालने की कोशिश करेंगे तो इसे लिख देंगे म्यू नॉट इंटू एच। तो म्यू नॉट इंटू एच जाता है अंदर म्यू नॉट इंटू आई बनाने, मतलब एच जाता है अंदर आई बनाने। बड़ा समझ गए क्या? तो एक्चुअल में ये कौन है, एच है, और ये कौन है, आई है। तो एच ने अंदर जाके आई बना दिया, तो एक एच है, ऐसे समझ लो कि ये हलवाई है, हलवाई समझते हो, शेफ, शेफ को हिंदी में हलवाई बोलते हैं। तो ये शेफ एच है, ये अंदर गया और अंदर जाके इसने यहाँ पर आइसक्रीम बनाना शुरू करा, आइसक्रीम का शेफ था वो, तो बहुत अच्छा अच्छा ये शेफ है, शेफ यहाँ पे अंदर गया, इसने आइसक्रीम बनाना शुरू करा, यहाँ पर इसने आइसक्रीम बनाई।
Everyone is super duper sorted, clear है? तो एच है हलवाई शेफ, <laughs> इसने यहाँ पर भी जाकर के क्या बनाना शुरू करा, आइसक्रीम बनाना शुरू कर दिया। यहाँ पे आइसक्रीम बन रही, मस्त बेहतरीन आइसक्रीम, ठीक, सॉर्टेड, क्लीन, ओके। तो ये बाहर वाली जो Magnetic Intensity है उसे अपन बोलेंगे एच, ओके, और, अ, एच इंटू म्यू नॉट हमें बाहर की मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बताएगा। इसे इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड भी बोलते हैं, ओके, मैग्नेटाइजिंग फील्ड इंटेंसिटी भी बोल सकते हैं, मतलब मैग्नेटाइजिंग करने वाली फील्ड की इंटेंसिटी, है ना, समझ रहे हो? घुमा घुमा के नाम रखने की अलग अलग तरह की चीजें हैं। सॉर्टेड भैया, तो B is equal to mu naught N I लिख सकते हैं, मुन्नी वो तुम जो भी बोल लो ये बी है, है ना, समझ गए। ये बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड है, ये अंदर जाएगी और अंदर जाके कुछ ना कुछ, अंदर जाके कुछ ना कुछ मैग्नेटिक फील्ड बनाएगी, है ना। आपको इन सब चीजों में नहीं फ-, फंसना है। आपको अब क्या समझना है, इस पूरे, पूरे के पूरे, इस पूरे के पूरे पार्ट से आपको यह समझना है कि इस पूरा यहां पर, यहां पर इस पूरे में बाहर से एक मैग्नेटिक फील्ड है जो अंदर जा रही है और अंदर जा करके क्या बना रही है, मैग्नेटिक आइसक्रीम बना रही है। तो बहुत सारे हलवाई हैं, शेफ हैं, तो ये एच जा रहे हैं एक मटेरियल के अंदर जा रहे हैं, ठीक है, और यहां पे जाके क्या बना रहे हैं, यहां पे जाके क्या बना रहे हैं, ये एक मटेरियल के अंदर जाके वहां पर ये आइसक्रीम बना रहे हैं, आई बना रहे हैं, ठीक है। तो इनका बॉस है, क्योंकि इन्हें कोई तो यहां भेज रहा होगा, तो इनका एक बॉस है, वो बॉस का नाम है X boss, X boss, X boss, ठीक है। तो एक्स बॉस है, मैग्नेटिक फील्ड वाला एक्स, एक्स बॉस है, एक्स मालिक, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स मालिक इनसे पूछता है कि तुमने आइसक्रीम बनाई तो कुछ पैसे कमाए होंगे, और मैंने हलवाई भेजे, मतलब ये एच है जो शेफ भेजे आइसक्रीम बनाने वाले यहाँ पे, इन्होंने भी कुछ, इनके ऊपर भी मैंने कुछ खर्चा, खर्चा करा, तो आइसक्रीम का खर्चा अपॉन हलवाइयों का खर्चा, सिंपल सी बात। ये पूछता है कौन, X boss, X boss, X boss. तो I will be equal to X into M. बड़ा समझ गए क्या? इस आई का रिश्ता एक्स इंटू एम से होगा, तो ये एक्स का, आई का एक्स इंटू एच से होगा, सॉरी एक्स इंटू एच से होगा। समझ गए, समझ गए, समझ गए। तो ये इसे बोलते हैं ससेप्टिबिलिटी, ससेप्टिबिलिटी, Magnetic Susceptibility. आप इसे एक्स से भी याद रख सकते हैं, एक्स बॉस, इसका नाम होता है Magnetic Susceptibility, इस बॉस का नाम है। ये सिंपल सिंपल आपसे पूछेगा आई अपॉन एच। आई से, इस इमरती से तुमने, सॉरी आइसक्रीम से तुमने कितने पैसे कमाए, और जो हलवाई हैं ये हलवाइयों पे कितना पैसा खर्च हुआ। अगर ये पैसा बहुत ज्यादा होगा तो, और इस पे जो खर्च हुआ, मतलब ये रेशो वन से ज्यादा आ गया, तो बॉस खुश होगा कि यार मैंने जितना पैसा इन पे खर्च करा, सपोज मैंने हलवाइयों पे सौ रुपए खर्च करे और आइसक्रीम से मैंने दो सौ रुपए कमा लिए, ठीक है, तो ये, ये दो आ गया, ठीक है। इस, इसने जो रेशो पूछा वो रेशो कितना आ गया, दो आ गया, तो बहुत खुश होगा यार कि मैंने जितना पैसा लगाया उसका डबल मुझे मिल गया। समझ रहे हो क्या? अगर, अगर, अगर ये पैसा पचास रुपए आया और ये पैसा सौ रुपए आया, तो ये बोलेगा यार आधा, मतलब जितना लगाया था उसका आधा ही निकला है, मतलब मेरा जीवन तो बड़ा बर्बाद है, मैंने हलवाइयों पे सौ रुपए खर्च करे और आइसक्रीम से मुझे पचास रुपए मिल रहे हैं, मतलब मुझे तो आधा ही पैसा मिल रहा है जितना मैं खर्च कर रहा हूँ उसका आधा पैसा भी वसूल कर पा रहा हूँ, तो ये तो बहुत बुरी बात है बेटा। समझ गए क्या आप? तो ये ससेप्टिबिलिटी ये वाला बॉस है जो इस पूरे अमाउंट को चेक करने की कोशिश करता है, आई अपॉन एच को चेक करने की कोशिश करता है। आपको सिर्फ याद रखना है कि ससेप्टिबिलिटी क्या होने वाला है, I upon H. Everyone is sorted. यहाँ पे देखो भैया Magnetic Susceptibility को एम से, आई से डिनोट कर रहा हूं मैं, ठीक। यहाँ पे देखना, तो nature of material, presence of I, तो यहाँ पे क्या आएगा, इसकी, इसकी वजह से जो बनेगी यहाँ पे ससेप्टिबिलिटी बनेगी वो कितनी बनेगी, आई बनेगी। Magnetization कितना होगा, आई का होगा, और इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड कौन होगी, एच होगी। तो हम यहां पर लिखेंगे I is equals to X H, मतलब X will be equals to I upon H. ये चीज तुम्हें याद रखनी है, आई और एच के बीच का रिश्ता तुम्हें याद रखना है, ठीक है। तो Magnetic Susceptibility is going to come out as X M is equals to I upon H. इसी चीज को ऐसा भी लिख सकते हैं, B inside B I upon B O, ठीक है। तो B induced upon B O, ठीक है, B naught. Sorted everyone, super duper clean clear sorted. ये Magnetic Susceptibility का पूरा की पूरा कहना हो गया। अब Magnetic Susceptibility के अलावा क्या एक चीज और हम ये बात जानते हैं कि अगर, अगर हमारे पास एक मैग्नेट है, अगर हमारे पास एक मैग्नेट नहीं, हमारे पास ऐसा समझ लो एक, एक ऑब्जेक्ट है, इस तरह से एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है। अरे क्या हो रहा है, एक ऑब्जेक्ट है, ये इस तरह से ऑब्जेक्ट बना हुआ है ऐसे, ठीक है। इसके अंदर बाहर से कुछ मैग्नेटिक फील्ड आ रही है, मैं बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड को पूरा ही ड्रॉ करता हूँ। ये बाहर से कुछ मैग्नेटिक फील्ड आ रही है ये, ठीक है। तो ये बाहर से कुछ मैग्नेटिक फील्ड इस पे आ रही है, ठीक है। इस बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड के आने की वजह से अंदर भी एक मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस हो रही है, ठीक। ये अंदर मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस हो गई, अंदर वाली मैग्नेटिक फील्ड को क्या बोलते हैं अपन, आई बोलते हैं। हर एक प्राणी बहुत अच्छे से सॉर्टेड हो गया भाई। अंदर वाली मैग्नेटिक फील्ड को हम क्या बोलते हैं, आई बोलते हैं। क्या ये बात तुम्हें बहुत अच्छे से क्लियर है? क्या ये बात तुम्हें बहुत अच्छे से क्लियर है? अंदर वाली मैग्नेटिक फील्ड को हम क्या बोल रहे हैं, आई बोल रहे हैं। तो बाहर, बाहर कितनी मैग्नेटिक फील्ड है अभी समझो, बाहर कितनी मैग्नेटिक फील्ड है, सिर्फ बी नॉट है। बाहर कितनी मैग्नेटिक फील्ड है, सिर्फ बी नॉट है। अंदर जब चले गए तो अंदर तो बी नॉट भी है, बी नॉट तो है ही ना, और अंदर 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 आई भी है, बी आई भी है भाई, अंदर तो बी नॉट भी है और बी आई भी है। क्या ये मेरा हर एक प्राणी पापी प्राणी समझ गया, बी नॉट भी अंदर है और बी आई भी अंदर है। क्या हर एक प्राणी को ये बात बहुत ही अच्छे से समझ में आ गई कि भैया ये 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 बी नॉट है, अंदर क्या है, बी आई है, बी ये क्या है, बी आई है। तो अंदर की तरफ जो टोटल मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ होने वाली है, जो टोटल मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ होने वाली है, ये मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी, B naught plus B I. बड़ा समझ गए। तो टोटल अंदर की तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड होने वाली है, बी होने वाली है, उसे लिखेंगे B naught plus B I. हर एक प्राणी ये बात को बहुत अच्छे से समझ चुका है। बी नॉट को अपन लिख देंगे म्यू नॉट एच, plus B I को लिख देंगे म्यू नॉट, म्यू नॉट, जल्दी बताओ, बी आई को लिख देंगे म्यू नॉट आई। यहां पर से अगर मैंने म्यू नॉट को कॉमन ले लिया, ये आ जाएगा एच प्लस आई। क्या हर एक प्राणी बहुत अच्छे से ये बात समझ चुका है? Mu naught H plus I, इतनी मैग्नेटिक फील्ड अंदर होगी। बाहर कितनी मैग्नेटिक फील्ड है? बी नॉट। अंदर कितनी है? B naught plus I, that is mu naught H plus I. Sorted, हर एक प्राणी बहुत अच्छे से सॉर्टेड है, क्लियर। अब बात करते हैं परमिएबिलिटी की, है ना, Magnetic permeability की, या फिर ऐसे बात करते हैं रिलेटिव परमिएबिलिटी की। तो भैया हमारे पास Magnetic permeability आपको याद ही है, म्यू होता है। म्यू को अपन ऐसे लिखते हैं mu R into mu naught. अगर यही चीज वैक्यूम के अंदर होती है, अगर जब भी हम वैक्यूम की बात करते हैं तो पता है ना परमिटिविटी, परमिएबिलिटी, ये तरह की चीजें अपन यूज करते थे। तो यहाँ पे परमिएबिलिटी बात कर रहे हैं, मतलब मैग्नेटिक में जो म्यू होता है उसकी बात कर रहे हैं। तो म्यू नॉट क्या होता है? इन वैक्यूम, इन वैक्यूम। तो जब भी वैक्यूम होगा mu R is equals to one हो जाएगा इन वैक्यूम में, ठीक है। पर अगर, अगर वैक्यूम नहीं है, कोई और मटेरियल है, तो वहां पर म्यू आर आ जाएगा। ठीक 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 ठीक, वहां म्यू आर कुछ ना कुछ होगा। Mu R is going, not going to be equals to one, it is not going to be equals to one, कुछ ना कुछ तो होगा, म्यू आर कुछ तो होगा। क्या हर एक प्राणी ये बात बहुत अच्छे समझ गया? Mu will be equals to mu R into mu naught. Yes और no? Every single one of you, are you guys understanding it? Clear, clean, sorted this particular concept. अब म्यू आर कैसे निकलेगा? म्यू आर को निकालने का तरीका होगा mu upon mu naught. Mu upon mu naught is going to give us mu R. Mu upon mu naught is going to give us mu R. ठीक है, अब म्यू अपॉन म्यू नॉट कैसे निकालेंगे? म्यू अपॉन म्यू नॉट कैसे निकालेंगे? तो हम निकालेंगे, ध्यान से देखना, हम निकालेंगे, हमें यहाँ पर क्या निकालना है, हमें निकालना है, हमें निकालना है, ध्यान से देखिएगा, हमें यहाँ पे क्या निकालना है, magnetic field, magnetic field inside या फिर total magnetic field inside, that is B upon, that is B upon B naught. यहां से हमें क्या मिलेगा? Mu R, relative permittivity, permeability sorry, समझ गए? B upon B R, B naught से हमें मिलेगा म्यू आर। तो ऐसा समझ लो दूसरा बॉस है, ये दूसरा बॉस पूछता है, दूसरा बॉस पूछता है कि mu naught I plus H upon H. ध्यान से देखना, दूसरा बॉस पूछता है mu naught I plus H upon mu naught H, तो ये यहां से यहां कैंसिल होगा, ये पूरी की पूरी चीज आ जाएगी वन प्लस आई बाय एच। ठीक है, वन प्लस आई बाय एच, तो एच से एच कैंसिल होगा तो वन आ जाएगा, आई बाय एच को अपन लिख देंगे ये, तो आ जाएगा वन प्लस एक्स। बड़ा समझ गए? तो mu R is equals to one plus X. जल्दी से बता दे हर एक प्राणी, mu R is going to be equals to one plus X. ये बात क्लियर है? Mu R will be equals to one plus X. Every single one of you are super sorted about this. Mu R will be equals to one plus X.
क्लियर है? इतना समझ में आ गया? चीकू भैया ये थोड़ा सा फड़फड़ाने वाली बात हो गई है, यहाँ पे थोड़ा सा धक धक कर ले कर रहा है मन। तो देखो मैं आपको बताता हूँ, ऐसे समझो कि ये वाला हमारे पास एक मटेरियल है, इस मटेरियल के अंदर, इस मटेरियल के अंदर अगर बाहर मैग्नेटिक फील्ड कुछ है एच और अंदर Magnetization कुछ है आई। सॉर्टेड? नहीं चीकू भैया अभी सॉर्टेड नहीं हुआ, रुको जरा अच्छे से। अरे यार यहां पर पूरा के पूरा इसे ऐसे करके मैग्नेटिक फील्ड बना ली, तो ये बाहर वाली मैग्नेटिक फील्ड ये होगी, अंदर की तरफ भी कुछ आई बनेगा। क्या दोनों की दोनों बातें आपको समझ में आ गई? तो बाहर होगा, बाहर कितना होगा जरा ध्यान से देखना, बाहर एच होगा सिर्फ, अंदर कौन होगा? अंदर एच भी होगा और आई भी होगा। सॉर्टेड है। अब, अब जो दूसरा बॉस है उसका नाम है म्यू आर। म्यू आर पूछेगा कि मुझे बताओ टोटल खर्चा मेरा कितना हुआ है, टोटल, टोटल मेरा जो पैसे का लेन देन है वो कितना हुआ है, मतलब मुझे हलवाई का खर्चा और ये जो आइसक्रीम है इसका फायदा दोनों एक साथ बताओ, टोटल बजट बताओ, हलवाई प्लस आइसक्रीम दोनों का मिला जुला के बताओ, तो हम बोलेंगे अच्छा ठीक है एच प्लस आई ये टोटल आपका हिसाब है, इतना गया इतना आया, ये दोनों के दोनों यहां लिख दिए टोटल हिसाब। अब बताओ कि, अब बताओ कि हमारे पास ये हिसाब कितना है, हलवाई का हिसाब कितना है, तो ये एच, बड़ा समझ गए। तो हमने पहले लिखा अंदर का टोटल हिसाब कितना है, एच प्लस आई का हिसाब कितना, तो हमने एच प्लस आई लिख दिया अपॉन एच लिख दिया, तो ये पूरी की पूरी चीज क्या आ गई, आई अपॉन एच, या फिर ऐसे लिख लो एच अपॉन एच, तो इसको आ गया वन, एच अपॉन एच आ गया one plus I upon H. बड़ा समझे क्या? तो mu R is equals to one plus I upon H. हर एक प्राणी को क्या ये बात समझ में आ चुकी है? बताएं, mu R is equals to one plus I upon H. Everyone is it super clean sorted? ठीक, तो दो बॉस हो गए, एक हो गया ससेप्टिबिलिटी, एक हो गया, एक हो गया एक्स ससेप्टिबिलिटी, एक हो गया U, that is U boss, that is permeability, relative permeability. Okay, which of the following, which the concept of magnetizing helps in, क्या करता है कॉन्सेप्ट ऑफ Magnetization? जल्दी से देखिए भैया, तीनों ऑप्शन है आपके पास, जल्दी से पॉज करके देखिए। The classification of material on the basis of their magnetic property. तो ससेप्टिबिलिटी क्या करता है, क्लासिफाई करने में मदद करता है मटेरियल को उनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी के बेसिस पे। कैसे चीकू भैया? यही अब हम समझने पा रहे हैं, यही हम अब हम समझने वाले हैं कि कैसे मदद करता है। देखो तो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल, ऐसा समझो कि हमारे पास तीन शहर हैं, हमारे पास क्या है, तीन शहर हैं, ठीक, एक शहर, दूसरा शहर, तीसरा शहर, ठीक है। तो तीनों शहर के अंदर, तीनों शहर के अंदर हमने सेम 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 हलवाई भेजे, ठीक है, सेम हलवाई हमने तीनों शहर के अंदर भेजे हैं। ध्यान से देख रहे हो, तीनों शहर के अंदर हमने सेम हलवाई भेजे हैं ऐसे।
ओके, अब ये शहर ए है, ये शहर बी है, ये शहर सी है। पहले शहर के अंदर जब हमने हलवाइयों को भेजा तो यहाँ पर क्या बनेगा भैया, कुछ आई होगा, कुछ इमर, कुछ आइसक्रीम यहाँ बनेगी, यहाँ पर भी कुछ आइसक्रीम बनेगी, ठीक है, यहाँ पर भी कुछ आइसक्रीम बनेगी, तीनों सिटी में कुछ ना कुछ आइसक्रीम बनेगी। तो ये पहला वाला जो सिटी है, तो हलवाइयों के ऊपर हम यहाँ पे किस चीज की बात करते हैं, खर्चा कितना हुआ। तो अपन सपोज हलवाइयों को भेजने में यहाँ भी खर्चा हुआ, यहाँ भी खर्चा हुआ, यहाँ भी खर्चा हुआ, सेम खर्चा हुआ, पर जब यहाँ पहुंचे तो यहाँ आइसक्रीम बिकी ही नहीं, आइसक्रीम से हमारा नुकसान हो गया। क्यों? क्योंकि ये वाले शहर में भैया ठंड का मौसम चल रहा था, कह चीकू भैया हम तो ठंड में भी आइसक्रीम खाते हैं, पर यहाँ पर ना ये ये लोग घर की बनाई आइसक्रीम खाते थे। इन्होंने बोला बाहर की आइसक्रीम नहीं खाना, यहाँ पे एक बच्चा आइसक्रीम खा के उसके दांत सड़ गए थे, मर गया था, ठीक है। अब यहाँ पे बहुत बुरी हालत हो गई थी, एक्सीडेंट हो गया था बहुत बुरा आइसक्रीम के ऊपर, क्लियर, खतरनाक हालत हो गई थी। अब यहाँ पे समझो कि एक बच्चे की तबीयत आइसक्रीम खाने के बाद तबीयत बहुत खराब हो गई थी, इस वजह से इस जगह पर, इस जगह पर भैया वो आइसक्रीम का धंधा बहुत ही खतरनाक हो गया। तो अब जब भी कोई आइसक्रीम बेचता है वो नहीं बिकती, आइसक्रीम का उल्टा पड़ जाता है। आइसक्रीम कैसे आ गई? उल्टी आ गई, मतलब इसके अंदर आई कैसे आया, ध्यान से समझो और बताओ जरा, इसके अंदर आई कैसा आ गया, अपोजिट में आ गया, उल्टा पड़ गया आई। तो यहां पर आई कैसा आ गया, नेगेटिव आ गया, I is less than zero आ गया, समझ गए, आइसक्रीम में नुकसान हो गया, ठीक है। इसी के पास वाला एक और शहर था, उसमें ये लोग गए, आइसक्रीम बेची, तो वहां पर भी इस शहर की थोड़ी सी खबर यहाँ पे पहुंच गई थी। रिश्तेदार रहते ना पास पास, वो जाके बोलते हो भैया याद है पास वाले शहर में आइसक्रीम खा के बच्चे की तबीयत खराब हो गई थी। तो भैया जब ये यहाँ से इधर तक गए, इस जगह पर गए, इस जगह पर गए, तो भैया यहाँ इस जगह पर आइसक्रीम के साथ क्या हो गया, इस जगह पर भी लोगों के मन में आइसक्रीम के लिए थोड़ा सा थोड़ा सा ऐसे तकलीफ हो गई, लोगों उतना ज्यादा नहीं बिका। तो यहाँ पे आइसक्रीम बिकी, ठीक है, आइसक्रीम की बिक्री हुई, मतलब थोड़ी सी ज्यादा, ऐसा नहीं कि नेगेटिव पूरा नुकसान हो गया, पर हुआ, पर थोड़ा थोड़ा ही हुआ, मतलब it is greater than zero but less than one. बेटा समझ गए? तो यहां पर तो भैया लेस देन जीरो हो गया, मतलब यहां तो आइसक्रीम का नुकसान हो गया। यहां पर आइसक्रीम बिकी पर उतनी नहीं बिकी, ठीक है। पर ये तीसरा वाला जो शहर था उसको इन दोनों से कोई लेना देना नहीं है। क्या यहां पे बताओ आइसक्रीम बिकेगी? यहां पे आइसक्रीम बहुत बिकी, बहुत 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 बहुत। तो यहां पे आई की वैल्यू क्या हो गई, बहुत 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 ज्यादा हो गई जीरो से, तो आई बहुत ज्यादा हो गया जीरो से। बड़ा समझ में आया? तो यहां तो आई बहुत बिका, ठीक, क्लियर है, सॉर्टेड है। तो जब एक्स बॉस हिसाब मांगेगा, मतलब ससेप्टिबिलिटी हिसाब मांगेगा, तो ससेप्टिबिलिटी बोलेगा भैया मुझे बताओ आई बाय एच कितना होगा। ससेप्टिबिलिटी पूछेगा तुमसे, बताओ आई बाय एच कितना होगा, तो तुम बोलोगे ससेप्टिबिलिटी से कि भैया बहुत ही इजी है, बहुत ही सिंपल जीवन है, आई को, आई तो नेगेटिव हो गया, एच तो नेगेटिव, एच पॉजिटिव होगा, तुम्हारा जो खर्चा है वो तो पॉजिटिव है, पर ये तो नुकसान हो गया, तो यहां तो नुकसान हो गया, तो x is going to be less than zero यहाँ पे।
ठीक है, x is going to be less than zero, तो ये तो नेगेटिव आएगा, जीरो से छोटा आएगा, तो इस जगह पर x की वैल्यू नेगेटिव आ जाएगी। क्लियर? ये दूसरी वाली जो सिटी है, इस सिटी में i थोड़ा सा जीरो से बड़ा है पर वन से छोटा है, तो यहां भी क्या होगा, यहां भी x की वैल्यू, x की वैल्यू जीरो से बड़ी आएगी और वन से छोटी आएगी। क्या बात समझ गए? X की वैल्यू यहां पर भी जीरो से बड़ी आएगी पर वन से छोटी आएगी। पर ये तीसरी सिटी में x बॉस बहुत खुश होगा, क्योंकि यहां पर x बॉस देखेगा i तो जीरो से बहुत ज्यादा है, जीरो के i तो वन से भी बहुत ज्यादा है, ठीक है, जीरो छोड़ो i वन से भी बहुत ज्यादा है, तो यहां पर जो x होगा वो बहुत बहुत ज्यादा होगा जीरो से, या फिर ऐसा बोल देता हूं बहुत बहुत ज्यादा होगा वन से। समझ गए क्या? क्लियर है? क्लियर है? इस, इसे भी लिख देता हूं, ये वन से भी बहुत ज्यादा है, जीरो से छोड़ो वन से भी बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो यहाँ जीरो से वन आ रहा था, पर ये तो वन से भी बहुत ज्यादा आ रहा है, तो यहाँ पे x भी वन से बहुत ज्यादा आएगा। क्लियर? अब अगली चीज यहाँ पर, अगला पॉइंट हम देखते हैं। अगला पॉइंट जो हमारे पास यहाँ पर होने वाला है, x के बाद ये वाली चीज होने वाली है, इसे बोलेंगे म्यू। म्यू क्या होता है? म्यू वन प्लस एक्स होता है बेटा, यही चीज हमने यहाँ पे पढ़ी थी। म्यू कितना होता है? One plus I by H, one plus I by H, I by H को ही तो एक्स बोलते हैं, तो म्यू की वैल्यू होगी वन प्लस एक्स। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो हमारे पास ये जो म्यू होगा ये कितना होगा? वन प्लस एक्स होगा। तो ये, ये लेस देन जीरो था, तो यहाँ पर म्यू क्या होगा? वन से जीरो के बीच में आएगा। ये जीरो से वन था, तो यहाँ पे म्यू की वैल्यू कितनी आएगी जल्दी बताओ। रिलेटिव परमिएबिलिटी की वैल्यू कितनी आएगी? वन से लेकर टू तक आएगी। और यहाँ पर एक्स वन से बहुत बड़ा है, तो यहाँ पर म्यू आर भी, म्यू आर भी वन से नहीं टू से बहुत बड़ा होगा। क्लियर? ओके। तो जो पहली सिटी है जहां पे नुकसान हो रहा है, इस सिटी का नाम है, इस सिटी का नाम है डायामैग्नेटिक। ठीक है, ये सिटी का नाम है डायामैग्नेटिक। ये दूसरी सिटी है, जैसे जयपुर, उदयपुर, नागपुर, वैसे ये डायामैग्नेटिक, ये वाला पुर की जगह मैग्नेटिक लगाना है, तो डाया, ये हम, ये है भैया, ये कौन सा वाला पैरा, पैरा मैग्नेटिक, ठीक है, और ये आखिरी वाला आएगा फेरो मैग्नेटिक। समझ गए क्या? तो डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, तीन सिटी हमारे पास आ गई, डाया, पैरा, फेरो। हर एक प्राणी यहां तक बहुत अच्छे से क्लीन क्लियर सॉर्टेड हो गया। डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक, ये इतने तरह की सिटी आ गई है। इनकी ये प्रॉपर्टी है, ससेप्टिबिलिटी इसकी नेगेटिव होगी, इसकी पॉजिटिव होगी, पर उतनी ज्यादा नहीं होगी, उसकी पॉजिटिव में बहुत ज्यादा होगी। परमिएबिलिटी इसकी जीरो से वन होगी, इसकी वन से टू होगी, और उसकी टू से बहुत ज्यादा होगी। फेरोमैग्नेटिक सबसे अच्छी जगह है जहां पे आइसक्रीम का धंधा बहुत चला। मतलब अगर हम किसी एक मटेरियल को, ये तीन तरह की सिटी मतलब तीन तरह के मटेरियल हैं, ये diamagnetic material, paramagnetic material, ferromagnetic material. तो कौन से मटेरियल में मैग्नेटिक फील्ड जब हमने इंड्यूस करने की कोशिश करी, बाहर से मैग्नेटिक फील्ड भेजी और मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करने की कोशिश करी, तो कहां अपोजिशन फील हुआ? डायामैग्नेटिक में। मतलब डायामैग्नेटिक में अगर हम मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करना चाहेंगे तो मटेरियल हमसे दूर भागेगा।
क्लियर है? इसमें हम मैग्नेटिक फील्ड इंड्यूस करना चाहेंगे तो बोलेगा हाँ ठीक है, ठीक है, इंटरेस्ट दिखाएगा, पर मतलब बहुत ज्यादा लेस इंटरेस्ट शो करेगा। पर फेरोमैग्नेटिक वाला झूम के बोलेगा बनाओ बनाओ मुझे मैग्नेटिक फील्ड बना, मेरे अंदर मेरे को मैग्नेट बनाओ। तो फेरोमैग्नेटिक सबसे अच्छा सब्सटेंस होगा मैग्नेटिक फील्ड बनाने के लिए। समझ गए भैया? तो मटेरियल तीन तरह के होंगे, डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक। अब इन तीन तरह के मटेरियल में, डायामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, फेरोमैग्नेटिक में, डायामैग्नेटिक का क्या होता है, इसके अंदर मैग्नेटिक फील्ड अपोज होती है। तो यहाँ देखो ध्यान से, इधर इधर से सपोज दस लाइन जा रही है, सपोज चार लाइन गई, इसमें दो लाइन उल्टी बन गई, समझ रहे हो? यहां से चार लाइन सीधी गई, इसमें दो लाइन उल्टी बन गई। क्लियर क्लियर क्लियर। तो यहां से निकलेगी वापस चार लाइन ही, इस जगह पर होंगी वापस चार लाइन ही ऐसे। तो यहां से चार लाइन जा रही है, यहां से चार लाइन जा रही है, यहाँ पे दो लाइन उल्टी बन रही है। तो इस जगह पर, इस पूरी जगह पर चार में से दो माइनस हो गए, सिर्फ दो लाइन ही एग्जिस्ट करेंगी। समझ रहे हो क्या? क्यों? क्योंकि इधर से चार गए, दो इधर से आ रहे थे, चार इधर से आ रहे थे, दो इधर से आ रहे थे, तो दो कैंसिल आउट कर देगा ना, सिर्फ दो ही लाइन आगे जाएगी, क्योंकि ये दो इसके दो कैंसिल आउट कर देंगे। फिर वहां पे वापस चार आ जाएंगे, जहां मटेरियल नहीं है वहां वापस चार आ जाएंगे। तो देखो ये समझ में आ रहा है, इसकी डेंसिटी यहाँ पे कम हो गई, ये लाइन दूर दूर हो गई ना, क्यों? क्योंकि यहाँ पे डेंसिटी कम हो गई है, तो लाइन दूर हो गई है। क्लियर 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 क्लियर। तो यहाँ डेंसिटी कम हो गई है, यहाँ डेंसिटी ज्यादा, यहाँ डेंसिटी कम, यहाँ डेंसिटी ज्यादा। यहाँ डेंसिटी कम क्यों हो गई है? क्योंकि वो दो लाइन ने कैंसिल आउट करके यहाँ डेंसिटी कम कर दी है। क्या इतनी बात समझ में आ गई? तो मैं पहली बात ये दोनों चीज जो मैंने बताया था, ससेप्टिबिलिटी जीरो से लेके माइनस वन होती है, नेगेटिव होती है डायामैग्नेटिक में, और परमिएबिलिटी जो होती है रिलेटिव परमिएबिलिटी वो वन प्लस एक्स आता है, तो जीरो से इसके बीच में होगी। सॉर्टेड। डायामैग्नेटिक मटेरियल वाला पॉइंट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया क्या यहाँ तक? ओके, हर प्राणी यहाँ तक डायामैग्नेटिक वाले कॉन्सेप्ट तक आई होप क्लियर है। इसके बाद अपन बात करते हैं पैरामैग्नेटिक मटेरियल में। तो देखो पैरामैग्नेटिक मटेरियल में थोड़ी थोड़ी ये पास आ गई है, डायामैग्नेटिक में याद है दूर जा रही थी, तो यहाँ ये पास आ गई है। क्यों पास आ गई है? क्योंकि पैरामैग्नेटिक में जैसे सपोज यहाँ पे पांच लाइन आ रही थी, तो इसके अंदर दो लाइन डेवलप हो जाएंगी, तो यहाँ पांच है तो यहाँ सात होंगी, फिर यहाँ पे वापस पांच होंगी, तो यहाँ पांच, यहाँ सात, यहाँ पांच, तो यहाँ डेंसिटी ज्यादा हो जाएगी, तो ये पास आ गए। ठीक है, जब डेंसिटी कम हो रही थी तो दूर जा रहे थे, डेंसिटी ज्यादा हो गई तो पास आ रहे थे। क्लियर, सॉर्टेड है। तो ये पैरामैग्नेटिक है, पैरामैग्नेटिक में सेम चीज होगी, जीरो से लेके कहाँ तक जाएगा ये, वन तक होगा, x is equal to zero से लेके कहाँ तक होगा, वन तक होगा, और म्यू आर इसका जीरो से लेके वन से लेके कहाँ तक होगा, टू तक होगा। इसी तरह से होता है। सॉर्टेड है, क्लियर, ओके। टेम्परेचर वाला पार्ट आपका CBSE से डिलीटेड है। आखिरी आता है फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस।
अब देखना फेरोमैग्नेटिक जो सब्सटेंसेस हैं, फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस में हमारे पास होते हैं डोमेन्स। डोमेन्स मतलब जैसा मैंने आपको बताया था ना, अंदर फेरो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस, कोई भी सब्सटेंस के अंदर ऐसे मटेरियल बैठे होते हैं और इनके पास ऑलरेडी डाइपोल मोमेंट होता है। मटेरियल बैठे होते हैं, इनके पास ऑलरेडी डाइपोल मोमेंट होता है। मटेरियल बैठा है, इसके पास ऑलरेडी डाइपोल मोमेंट है। तो एक मटेरियल बैठा हुआ है, मटेरियल के अंदर एक एटम बैठा हुआ है, एटम के पास अगल बगल इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, तो कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट है। यहां पर, यहां पर ये एक दूसरे का कैंसिल आउट करते हैं, लेकिन ऐसे इकट्ठे होकर बैठ जाते हैं। जो बहुत सारे एक जैसे डाइपोल होंगे, जैसे समझो बहुत सारे डाइपोल जो एक जैसे होंगे, यहाँ देखो इनकी शक्ल, बहुत सारे डाइपोल होंगे जो एक जैसे होंगे, इधर वाले सब इधर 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 वाले जो डाइपोल होंगे वो एक साथ बढ़ जाएंगे, जो सारे इधर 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 वाले डाइपोल होंगे एक साथ बढ़ जाएंगे। बड़ा समझ रहे हो? तो ये ना एकता दिखा रहे हैं, इधर वाले डाइपोल सारे एक साथ बैठ गए, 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 इधर वाले डाइपोल सारे एक साथ बैठ गए। तो ये छोटे छोटे कमरे बना करके एक साथ बहुत, वो क्या होते थे दूसरे मटेरियल में एक डाइपोल इधर एक उधर एक उधर एक उधर ऐसे बैठता था। यहां ना झुंड बना के एक साथ बैठ रहे हैं सारे लोग, एक साथ एक व्हाट्सएप ग्रुप बना के एक डायरेक्शन में बैठ गए, दूसरे सारे लोग एक साथ डायरेक्शन बना के एक, एक साथ बैठ गए। तो ये इस तरह से डोमेन बना बना के, व्हाट्सएप ग्रुप बना बना के एक साथ रह रहे हैं। और इसका भी नेट डाइपोल मोमेंट क्या है, जीरो है। दूसरे सबका भी नेट डाइपोल जीरो होता था, पर वो एक इधर बैठता था, एक इधर बैठता था, एक इधर बैठता था, ऐसे करके जीरो करते थे। लेकिन इन्होंने क्या बोला, इन्होंने क्या बोला कि हम, हम एक साथ एक जैसे सब एक साथ एक जगह पे बैठेंगे, हमारा एक नेट डाइपोल मोमेंट होगा। दूसरे उसमें सारे इसके जैसे एक साथ एक जगह पे बैठेंगे, इसका एक नेट डाइपोल मोमेंट होगा, और इन सब डोमेन्स का जो कलेक्टिवली डाइपोल मोमेंट होगा वो जीरो होगा। क्लियर? तो यहाँ एक एक नहीं रह रहे, यहाँ ग्रुप रह रहे हैं, सॉर्टेड है। तो जब, जब यहाँ पर मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट, जब यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बाहर से लगाई गई, जब यहाँ पर हलवाई आए, एच आए, शेफ आए, इन्होंने कन्वर्ट करना शुरू करा, तो इनको एक एक कन्वर्ट नहीं करना था, इन्होंने एक पूरी फैमिली को इधर कन्वर्ट कर दिया, इन्होंने एक पूरे व्हाट्सएप ग्रुप को इधर कन्वर्ट कर दिया, इन्होंने एक पूरे व्हाट्सएप ग्रुप को इधर कन्वर्ट कर दिया। समझ गए? तो इन्होंने एक को आइसक्रीम नहीं बेची, इन्होंने एक साथ पूरे के पूरे ग्रुप को आइसक्रीम बेची, इन्होंने एक साथ पूरे फैमिली को आइसक्रीम बेची। तो जैसे ही ये सब लोगों ने आइसक्रीम खाना शुरू करी तो बहुत तेजी से पूरे इसने खा लिया, पूरे इसने खा लिया, पूरे इसने खा लिया, तो बहुत तेजी से इसके अंदर आई डेवलप होना शुरू हुआ। समझ गए? तो बहुत तेजी से इसके अंदर Magnetization आना शुरू हो गया। क्लियर? क्योंकि इसके अंदर डोमेन मॉडल होता है। हर एक भाई, हर एक भाई बहुत अच्छे से समझ गए बात है। The relative permeability of a material is इतना, then the material will be, relative permeability इसकी इतनी है, मतलब जीरो से वन के बीच में, इसका म्यू जीरो से वन के बीच में, मतलब इसका एक्स, इसका एक्स, इसका एक्स लेस देन जीरो होगा, इसका एक्स नेगेटिव होगा भाई, इसका एक्स नेगेटिव होगा क्योंकि एक्स प्लस वन म्यू आता है, तो ये कौन सा होगा, डायामैग्नेटिक होगा।
समझ गए, बहुत अच्छे से क्लियर है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के बारे में कुछ बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं, ओके सॉर्टेड है। तो बस यहीं तक था जो था, यही सब मटेरियल के बारे में हमें बात करनी थी। सारे मटेरियल देख लिए, मैग्नेटिक की प्रॉपर्टी देख ली, that's it. This is me Cheeku भैया signing off, bye bye, good night, tata.